Welcome back dear foodies. आज मैं आपके साथ में साबूदाना की वड़ा की recipe शेयर करने वाली हूँ, जो कि बहुत ही झटपट से बन जाती है। और साथ ही साथ इसको आप व्रत के साथ खा सकते हो। साथ ही साथ अगर आपका कुछ चटपटा स्नैक्स खाने का मन हो तो भी आप इसको इजीली बना सकते हो और आप इसको खा सकते हो। खाने में बहुत ही ज़्यादा चटपटी लगती है और स्पेशली सारी इसमें सामग्री हमने उपवास वाली यूज़ की है।
चलिए आज की recipe हम आगे की किचन में देख लेते हैं।
इस तरह रखने के बाद में हम उसको अच्छी तरह से रख लेंगे और उस पर थोड़ा सा ऑयल डाल लेंगे कि पलटने में आसानी हो। तो देखो इस तरह से पहले उसको सजा लिया है और उसको कवर कर कर हमें छः से सात मिनट के लिए कुक करना है एक साइड से। छः से सात मिनट बाद हम चेक करते हैं और वड़े दूसरी तरफ उसको फ्लिप कर देंगे। तो देखिए एक साइड से हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो गए, मतलब अच्छे से जो साबूदाना है जब वो बन जाते हैं तो एक ट्रांसपेरेंसी वाले फॉर्म में आ जाते हैं। तो यहाँ हमें सारे जो वड़े हैं हमने टर्न कर दिए हैं। थोड़ा सा हमें तेल डालना है ऊपर से। तो देखो बिल्कुल एक चमचे से भी कम का हमारा तेल यहाँ इस्तेमाल हुआ है। फिर से दूसरी तरफ हमें कवर करके पकाना है और फिर से हमें अभी फिर से टर्न करना है। मतलब अब यहाँ से तो अच्छे हो गए हैं गुलाबी साइड। अब सेकेंड बार और टर्न कर कर हमें यहाँ पकाना है, जिससे जो दूसरी साइड है वो भी क्रंची सा वो टेक्सचर ले लेंगी। तो दोनों साइड से हमें यहाँ बारी बारी से पकाना है और अब आ जाते हैं हम सर्विंग प्रोसेस में। तो देखिए दोस्तों, यहाँ हमारे सुपर लाजवाब और टेस्टी से वड़ा ग्रीन चटनी के साथ रेडी है। तो इसको गर्मा गर्म आप खा सकते हो व्रत के साथ भी, और अगर व्रत ना हो तो भी खा सकते हो। बहुत ही चटपटे से एकदम ही स्वादिष्ट यहाँ बने हुए हैं। मैं तो इसको चली टेस्ट करने के लिए। और ये रेसिपी कैसी लगी लगी
आई होप गाइस की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। यदि रेसिपी पसंद अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप कमेंट्स करते हो। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए bye bye।
Thanks for watching guys, bye bye.